नमस्कार दोस्तों, मैं इमरान खान स्वागत करता हूं आप सबका चतुर्भुज से संबंधित इस दूसरे वीडियो में। आज हम लोग इस वीडियो में चतुर्भुज के प्रकारों पर चर्चा करेंगे, क्लासिफिकेशन Of Quadrilateral. दोस्तों, आप सभी चतुर्भुज की परिभाषा से भली-भांति परिचित हो चुके हैं और जो उसके छोटे कैरेक्टरिस्टिक होते हैं आ, कि उनमें चार भुजाएं होती हैं और चार कोण, इनसे भी आप परिचित हो चुके हैं। तो जो चतुर्भुज की चार भुजाएं होती हैं ये अलग-अलग भांति एक दूसरे से जुड़ सकती हैं, अलग-अलग कोणों के आधार पर, अलग-अलग टाइप्स से और अलग-अलग शेप लेते हुए, इन्हीं को दृष्टिगत रखते हुए, इन्हीं को ध्यान में रखते हुए चतुर्भुज का क्लासिफिकेशन किया गया है। और आपको ये बताने की कोशिश की जा रही है कि जो भुजाओं की संरचना है इनके आधार पर चतुर्भुज को छह भागों में बांटा गया है। पहला कौन सा चतुर्भुज होता है? समांतर चतुर्भुज। दूसरा आयत, तीसरा समचतुर्भुज, चौथा वर्ग, पांचवा समलंब चतुर्भुज और छठवां पतंग चतुर्भुज, या हम इनको पतंग भी बोल सकते हैं। मोस्टली आप इनके नाम को चाहें तो चतुर्भुज लेकर के बोलें, अदरवाइज आप सीधे ही बोल सकते हैं। जैसे कि हमने बोला आयत तो आप इसे बोल सकते हैं आयत चतुर्भुज, और हमने बोला वर्ग तो आप वर्ग चतुर्भुज भी बोल सकते हैं। दो आकृतियां ऐसी हैं जिनके नाम में चतुर्भुज लगाना बेहद जरूरी होता है, जैसे कि समांतर चतुर्भुज और समचतुर्भुज, क्योंकि यदि हम समांतर और सम करके बोलेंगे तो ये हमारे पूरे अर्थ को स्पष्ट नहीं कर पाएगा। तो आप अपनी स्क्रीन पर फिगर देख रहे हैं, इन फिगरों में जो छह कलर के चतुर्भुज बनाए गए हैं, प्रत्येक कलर एक अलग तरह के चतुर्भुज को डिफाइन कर रहा है, क्लासिफाइड कर रहा है। अब हम लोग आगे के वीडियो में हर एक प्रकार के चतुर्भुज या चतुर्भुज के जो भी प्रकार बनते हैं, ये किस आधार पर इन्हें समांतर चतुर्भुज, आयत, वर्ग चतुर्भुज, समलंब, पतंग या समचतुर्भुज या समांतर चतुर्भुज बोला जाएगा, इस पर हम अपनी चर्चा को जारी रखेंगे। आगे बढ़ने से पहले हम लोग सभी प्रकार के चतुर्भुजों के अंग्रेजी नामों पर भी अपनी जानकारी को पुख्ता करने की कोशिश करेंगे, क्योंकि जैसे जैसे हम लोग आगे जाएंगे अंग्रेजी नामों का महत्व बढ़ता जाएगा। तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि समांतर चतुर्भुज। समांतर चतुर्भुज को अंग्रेजी में Parallelogram कहा जाता है। क्या कहा जाता है? Parallelogram. स्पेलिंग आपके सामने स्क्रीन पर दिखाई दे रही है। पहले नंबर में जो चित्र बना हुआ है वो Parallelogram को प्रदर्शित कर रहा है, वहां पर उसकी इंग्लिश भी दी गई है। इसके बाद जो दूसरा चित्र बना हुआ है पीले रंग का, वो आयत का चित्र है और हम लोग इसे अंग्रेजी में Rectangle कहा जाता है। Rectangle, R E C T A N G L E, rectangle, rectangle means आयत।
अब हम बात करेंगे Rhombus की, और Rhombus क्या कहलाता है? ये कहलाता है समचतुर्भुज। फिर से ध्यान देखेंगे, ध्यान रखेंगे कि समचतुर्भुज को अंग्रेजी में क्या कहा जाता है? Rhombus. इसके बाद चौथे नंबर में जो बैंगनी रंग से एक फिगर बना हुआ है उसे हम बोलते हैं वर्ग, और अंग्रेजी में वर्ग को कहा जाता है square, S Q U A R E. फिर अगला नंबर आता है समलंब का। समलंब को अंग्रेजी में दो नामों से संबोधित किया जाता है। यूनाइटेड किंगडम, यहाँ पर जो समलंब है उसको बोलते हैं Trapezium, और यूनाइटेड स्टेट यहाँ पर समलंब को कहा जाता है ट्रेपेजॉइड। इंडिया में जो समलंब है मोस्टली सभी लोग Trapezium कह करके ही इसे संबोधित करते हैं। तो आप अपने माइंड में दोनों चीज़ों को रखेंगे। इसके बाद जो छठवां नंबर आता है, एक आकृति बनी हुई है गहरे गुलाबी कलर से, पतंग की तरह वो आकृति दिख रही है, इसे हम लोग बोलते हैं पतंग चतुर्भुज, और अंग्रेजी में इसे सिंपल सा नाम दिया गया है Kite. तो छह प्रकार के जो चतुर्भुज हैं उनके अंग्रेजी नाम क्या हैं ये आपके सामने बता दिया गया है। सबसे पहले हम लोग चतुर्भुज के एक विशेष प्रकार आयत पर चर्चा करेंगे। आप अपनी स्क्रीन पर जो फिगर देख रहे हैं वो आयत से संबंधित है, और आप इस फिगर पर देख रहे होंगे कि चार भुजाएं हैं, A B, B C, C D और ए डी, और इसके अलावा दो विकर्ण बने हुए हैं ए सी और बी डी। जैसा कि हम सभी लोगों को मालूम है कि चतुर्भुज में चार भुजाएं और दो विकर्ण होते हैं। इस आधार पर ये तो तय हो गया कि ये एक कोई चतुर्भुज है। अब ये किस प्रकार का चतुर्भुज है उसके लिए हम इस पर चर्चा करना जरूरी समझते हैं। तो आयत में क्या होता है, आप देख रहे हैं कि यहाँ पर जो फिगर बना हुआ है चारों कोनों ए बी सी डी प्रत्येक पर 90 डिग्री का कोण है, क्योंकि इनकी लाइनें एक दूसरे से बिल्कुल 90 डिग्री एंगल पर जॉइंट हो रही हैं। भले ही इस फिगर पे नहीं दिखाया जा रहा है, लेकिन ये आयत की एक प्रमुख शर्त होती है कि उसकी जो भी दो भुजाएं आपस में कनेक्ट होती हैं वो 90 डिग्री के कोण पर कनेक्ट होती हैं। तो अब 90 डिग्री का कोण चारों कोणों पर चार भुजाएं और दो विकर्ण, इसी को लेकर के हम आयत की परिभाषा को डिफाइन करने की कोशिश करते हैं और आयत की परिभाषा आप सभी लोगों के सामने रखते हैं कि चार भुजाओं से घिरी हुई ऐसी आकृति जिसके आमने सामने की भुजाएं एक दूसरे के बराबर और समांतर होती हैं, आयत कहलाती है। आयत का प्रत्येक कोण 90 डिग्री होता है। ध्यान रखिएगा, आयत की परिभाषा में आपको ये पॉइंट शामिल करना बहुत जरूरी होगा कि आयत का प्रत्येक कोण 90 डिग्री होता है। अब इसी परिभाषा को अगर और आप बेहतर तरीके से कहना चाहते हैं तो 90 डिग्री वाले पॉइंट को अंदर ही डिनोट कर दें, प्रदर्शित कर दें।
तो हम बोलेंगे कि चार भुजाओं से घिरी हुई ऐसी आकृति जिसकी आमने सामने की भुजाएं एक दूसरे के बराबर और समांतर होती हैं तथा प्रत्येक कोण 90 डिग्री होता है, आयत कहलाता है या आयत कहलाती है। यहाँ पर आपको ये मेंशन करना हम जरूरी समझते हैं कि 90 डिग्री वाले पॉइंट को परिभाषा के अगर आप अंदर रखेंगे तो गलत होने की संभावनाएं बहुत कम हो जाएंगे। अब यहाँ पर हम जानते हैं कि आयत एक चतुर्भुज का प्रकार है, तो जहाँ पर हमने शुरुआत में ये बोला है आपके साथ कि चार भुजाओं से घिरी हुई ऐसी आकृति, तो उसको हम रिप्लेस कर सकते हैं चतुर्भुज नाम से, क्योंकि 100% आयत के अंदर वो सारे के सारे गुण, अ, मौजूद हैं जो चतुर्भुज के अंदर होते हैं। तो हम इस परिभाषा को और मॉडिफाई करके बोलते हैं आपके सामने कि ऐसा चतुर्भुज जिसमें आमने सामने की भुजाएं एक दूसरे के बराबर और समांतर होती हैं तथा प्रत्येक कोण 90 डिग्री का होता है, आयत कहलाता है। अब यहाँ पर वो सारी चीज़ें यहाँ पर शामिल हो गई जो चतुर्भुज की परिभाषा में होती हैं, जैसे कि दो विकर्ण, चार भुजाएं, तो आपको अतिरिक्त कुछ और बोलने की जरूरत नहीं रहेगी। अब हमने आयत से संबंधित पूरी परिभाषा का अध्ययन कर लिया है और हम इस परिभाषा को जो आपकी स्क्रीन के सामने फिगर दिया गया है उस पर अप्लाई करके कुछ पॉइंट्स समझने की कोशिश करते हैं। जैसे कि अगर हम इसे रिप्रेजेंट करना चाहें, लिखना चाहें, तो हम लोग लिखेंगे कि आयत ए बी सी डी में भुजा ए बी समांतर भुजा सी डी तथा भुजा ए बी बराबर भुजा सी डी। फिर हम लिखेंगे भुजा ए डी समांतर भुजा बी सी व भुजा ए डी बराबर भुजा बी सी। अब हम नीचे लिखेंगे विकर्ण ए सी बराबर विकर्ण बी डी। तो ये जो सारे पॉइंट थे आयत से रिलेटेड वो हमने यहाँ पर पूरी तरीके से अपनी कॉपी पे लिख लिए हैं। दोनों भुजाओं को बराबर भी कर दिया, आमने सामने की भुजाओं को बराबर कर दिया, समांतर भी कह दिया और विकर्णों को भी बराबर कहा है हमने। एक नया फिगर आपकी स्क्रीन पे दिखाई दे रहा है। इस फिगर के माध्यम से हम आपको आयताकार आकृति पे लंबाई और चौड़ाई की जानकारी देने जा रहे हैं। जो चित्र बना हुआ है उसमें आप देख सकते हैं कि ए बी और सी डी लंबाई को डिनोट कर रहा है और इसके बाद बी सी तथा ए डी चौड़ाई को डिनोट कर रहा है। तो अगर हम इस फिगर पे बोलना चाहें तो इस पर भी वही बोलेंगे, ए बी समांतर सी डी तथा ए बी बराबर सी डी।
और फिर हम बोलेंगे BC समांतर AD तथा BC बराबर AD। ये हमारा जो है आयत से रिलेटेड जो भी अवधारणा थी वो आपके सामने हम लोगों ने डिस्क्लोज की है। आपको पता ही चल गया है, आमने सामने की भुजाएं समांतर और बराबर, दोनों विकर्णों की माप बराबर और प्रत्येक कोण 90 डिग्री। अब हम लोग आयत से संबंधित महत्वपूर्ण सूत्रों के बारे में जानकारी कलेक्ट करेंगे। सबसे पहले हम आयत से संबंधित एक बहुत ही महत्वपूर्ण फार्मूले की चर्चा करेंगे और ये है आयत का क्षेत्रफल, Area Of Rectangle. देखिए, आयत की जो चार भुजाएं होती हैं, इन चारों भुजाओं के बीच में जो बाउंडेड एरिया होता है, जो घिरा हुआ क्षेत्र होता है, वही आयत का क्षेत्रफल कहलाता है। और आयत का क्षेत्रफल क्या होता है, इसके लिए हमें FORMULA याद करना है। आयत का क्षेत्रफल बराबर लंबाई गुणे चौड़ाई। आपके सामने जो स्क्रीन पे चित्र दिखाया जा रहा है उसमें लंबाई को L से और चौड़ाई को W से प्रदर्शित किया गया है। देखिए, बहुत जगहों पर लंबाई को स्मॉल एल और चौड़ाई को स्मॉल डब्ल्यू या लंबाई को स्मॉल एल चौड़ाई को बी से भी प्रदर्शित किया जाता है। तो यदि हम इनको सिंबल रूप मानते हुए आयत के क्षेत्रफल का FORMULA पढ़ेंगे तो आयत का क्षेत्रफल हो जाएगा एल गुणे डब्ल्यू या एल गुणे बी। तो आप सभी लोग याद रखेंगे कि आयत का क्षेत्रफल बराबर लंबाई गुणे चौड़ाई। इसका मतलब यह है कि यदि आयत की लंबाई में आयत की चौड़ाई का गुणा कर दिया जाए तो हमें आयत का क्षेत्रफल प्राप्त हो जाएगा। और हमें एक चीज और याद रखने की जरूरत है कि जो क्षेत्रफल होता है, जो क्षेत्रफल की इकाई दी गई इकाई का वर्ग होती है। इसका मतलब यह है कि यदि भुजाएं सेंटीमीटर में दी गई हैं तो आयत का जो क्षेत्रफल है वो वर्ग सेंटीमीटर में लिखा जाएगा। यदि भुजाएं मीटर पे दी गई हैं तो जो आयत का क्षेत्रफल है वो वर्ग मीटर में लिखा जाएगा। यदि भुजाएं फुट में दी गई हैं तो जो आयत का क्षेत्रफल है वो वर्ग फुट पे लिखा जाएगा। यदि आयत की भुजाएं मिलीमीटर में दी गई हैं लंबाइयां और चौड़ाइयां, तो जो आयत का क्षेत्रफल है वो वर्ग मिलीमीटर कहलाएगा। अब इस फार्मूले के ज्ञात होने पर हम आयत के लंबाई और चौड़ाई की भी गणना कर सकते हैं। मतलब आयत के लंबाई का FORMULA होगा आयत का क्षेत्रफल बटे आयत की चौड़ाई, आयत की चौड़ाई का FORMULA होगा आयत का क्षेत्रफल बटे आयत की लंबाई। तो एक FORMULA हम याद करके तीन तरह की चीजों को यहां से कैलकुलेट कर सकते हैं। अब हम लोग चर्चा करते हैं आयत के परिमाप की। आप सभी लोग जानते हैं कि किसी भी आकृति पे जो भी भुजाएं होती हैं उनके द्वारा जो घेरा गया क्षेत्र होता है वो उस आकृति का क्षेत्रफल कहलाता है। और आपको यहीं पर यह याद रखने की जरूरत है कि किसी भी आकृति में जो भुजाएं होती हैं, जो उस आकृति का निर्माण कर रही होती हैं, उन भुजाओं की लंबाइयों का योगफल उस आकृति का परिमाप होता है। इसका मतलब यह है कि किसी आकृति की जो सीमा रेखा है उसकी कुल लंबाई उस आकृति का परिमाप कहलाएगी। तो यहां पर अगर हम आयत के परिमाप की चर्चा करें, आपके सामने चित्र नजर आ रहा है, तो आयत में आपको पता है कि दो बार लंबाइयां इस्तेमाल होती हैं और दो बार चौड़ाइयां इस्तेमाल होती हैं। तो हम लोग ये कह सकते हैं कि आयत का परिमाप क्या होगा, आयत की लंबाई धन आयत की चौड़ाई धन आयत की लंबाई धन आयत की चौड़ाई। और अगर हम इसे गौर से देखें तो दो बार लंबाई का इस्तेमाल हुआ है, दो बार चौड़ाई का इस्तेमाल हुआ है, तो हम लोग इसी को बोल सकते हैं कि आयत का परिमाप बराबर दो और ब्रैकेट पे लंबाई धन चौड़ाई, क्योंकि दो लंबाई आई हैं और दो चौड़ाई आई हैं। अब अगर हम दिए गए फिगर ए बी सी डी में परिमाप की गणना करना चाहें तो हम लोग बोल सकते हैं कि आयत का परिमाप बराबर A B plus B C plus C D plus A D या डी ए। तो आप लोग बेहतर तरीके से समझ गए होंगे कि जब भी हम कोई चीज गणना करेंगे, आकलन करेंगे, तो वो हमेशा वैज्ञानिक पद्धति के रूप में ही हम उसका आकलन करेंगे। तो बेटर ये रहेगा हमारे लिए कि जब भी हम आयत के परिमाप का FORMULA बोलें या कहीं पर सवाल को लगाएं तो हम लोग FORMULA इस्तेमाल करें दो ब्रैकेट में लंबाई धन चौड़ाई। आपके सामने एक और चित्र आ गया है और इस चित्र पे आप देख रहे हैं कि जो भी आयत दिया गया है इसकी लंबाई है स्मॉल ए और चौड़ाई है स्मॉल बी, और इस चित्र पर परिमाप की गणना करनी है। तो मैंने आपसे बताया था कि दो बार लंबाई जुड़ेगी और दो बार चौड़ाई, इस तरीके से पूरी सीमा रेखा जुड़ जाएगी। तो यहां पर आयत का जो परिमाप बनेगा तो वो क्या बनेगा, ए धन बी धन ए धन बी। इसका मतलब यह है कि दो ए धन दो बी, दो को बाहर कर लेंगे और ब्रैकेट के अंदर बचेगा ए प्लस बी। और आपको बताया गया है कि ए लंबाई है, बी चौड़ाई। तो इस आधार पर आपको फिर से एक बार स्पष्ट हो गया कि आयत का परिमाप दो बार लंबाई को और दो बार चौड़ाई को जोड़ करके प्राप्त किया जाता है। ध्यान रखिएगा, किसी भी आकृति का परिमाप उस आकृति में आई हुई समस्त भुजाओं की लंबाइयों के योगफल के बराबर होता है।
अब हम अंत में आयत के विकर्ण के फार्मूले पर चर्चा करेंगे। आपको पता है कि विकर्ण क्या होता है कि आमने सामने के कोणों को मिलाने वाली रेखा विकर्ण कहलाती है। अब चतुर्भुज होगा तो वो चतुर्भुज का विकर्ण कहलाएगा, आयत होगा तो वो आयत का विकर्ण कहलाएगा। अब आप अपने सामने एक फिगर देख रहे हैं, इस फिगर पे आपको एक विकर्ण नजर आ रहा है। आप ये देख रहे हैं कि ये विकर्ण जो है वो एक लंबाई और एक चौड़ाई को के जो सिरे हैं उनको आपस में जोड़ रहा है। जैसा कि आप सभी लोगों को मालूम है कि आयत का प्रत्येक कोण 90 डिग्री होता है। इसका मतलब यह है कि जो विकर्ण के साथ लंबाई और चौड़ाई जुड़ी हुई है ये एक दूसरे के साथ 90 डिग्री का कोण बना रही है। आप सभी लोगों को मालूम है कि इस प्रकार विकर्ण, लंबाई और चौड़ाई मिलकर के एक त्रिभुज का निर्माण कर रहे हैं। त्रिभुज और कैसा त्रिभुज, एक कोण 90 डिग्री है, इसलिए त्रिभुज समकोण त्रिभुज कहलाएगा। और समकोण त्रिभुज की बहुत ही फेमस एप्लीकेशन है पाइथागोरस। पाइथागोरस प्रमेय के बारे में हम सभी लोग जानते हैं कि कर्ण का वर्ग बराबर लंब का वर्ग धन आधार का वर्ग। तो यहां पर कर्ण क्या है, विकर्ण। तो इसका मतलब यह है कि हम लोग कह सकते हैं कि विकर्ण का वर्ग बराबर लंबाई का वर्ग धन चौड़ाई का वर्ग, क्योंकि जो त्रिभुज है वो आयत के अंदर बना हुआ है, इसलिए जो भुजाएं हैं उनको नाम दिया गया है विकर्ण, लंबाई और चौड़ाई। तो यहां से अभी हमने आपको बताया कि पाइथागोरस प्रमेय का इस्तेमाल करते हुए हम सभी लोग बताएंगे कि विकर्ण का वर्ग बराबर लंबाई का वर्ग धन चौड़ाई का वर्ग। अब हम विकर्ण को अकेले निकालना चाहते हैं तो यहां पर हमारा FORMULA बनेगा विकर्ण बराबर अंडर रूट लंबाई का वर्ग धन चौड़ाई का वर्ग। यदि लंबाई को स्मॉल एल से और चौड़ाई को स्मॉल बी से प्रदर्शित करें तो आपका FORMULA बनेगा आयत का विकर्ण बराबर under root L square plus B square. ध्यान रखिएगा आयत के अंदर दो विकर्ण होते हैं और जैसा आपको पहले बताया गया है कि दोनों विकर्ण समान लंबाई के होते हैं, इसलिए यहां से जो भी आंकिक वैल्यू प्राप्त होगी वो दोनों विकर्णों के लिए समान रहेगी। आशा करते हैं कि आयत से संबंधित जो भी सूत्र आपको बताए गए हैं वो सभी आपको बेहतर तरीके से समझ में आए होंगे और आयत की अवधारणा को भी आपने समझ लिया होगा। जल्द ही चतुर्भुज के एक और प्रकार के साथ नए वीडियो में हमारी आपसे मुलाकात होगी। मैं आपका दोस्त और होस्ट इमरान। जय हिंद।